So hello everyone, welcome to Abhimanyu IAS। तो स्टूडेंट्स कैसे हैं? होपफुली CSAT के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट हो गई होगी। अरे नहीं हुई, क्यों भाई अभी तक? क्यों, क्या सोच रहे हो, क्यों सोच रहे हो और कैसे सोच रहे हो ये नहीं पता। क्योंकि देखो मैं भी क्या डिस्कशन कर रहा हूँ बेसिकली मैं बताऊँ आपको, अपनी डिस्कशन चल रही है CSAT 2023, ठीक है। मैं हमेशा एक ही बात करता हूँ कि जब आप प्रिपरेशन करो ना तो इस हिसाब से प्रिपरेशन करो कि एक चीज़ करो ना तो उसको पक्का कर लो, कुछ भी हो। जैसे इसमें क्या था, इसमें हमें लग रहा नंबर सिस्टम के बहुत सारे क्वेश्चन है, है ना, बट नंबर सिस्टम के साथ परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन के भी बहुत सारे क्वेश्चन थे 2023 में, <laughs> ठीक है। एक दो क्वेश्चन तो आज ही आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो होता क्या है, अक्सर हम भेड़ चाल में चलते हैं, भेड़ चाल में नहीं चलना है। भेड़ चाल क्या थी कि बस नंबर सिस्टम करो, नंबर सिस्टम करो, काम हो गया। नहीं, जो आपके वो क्वेश्चंस थे ना सारे के सारे कि इतने नंबर बन गए, ये आया वो आया, है ना, कि यूनिट डिजिट डिवाइडेड बाय ये हो, फलाना दिखड़ा, पाँच से डिवीजन हो गई नंबर, वो सारे आपके परमुटेशन कॉम्बिनेशन के अंडर आते हैं, ठीक है, या प्रोबेबिलिटी के अंदर। हाँ, एक प्रोबेबिलिटी भी अच्छा टॉपिक है, इसके अंदर बहुत क्वेश्चंस आए थे, इन तीन से आए थे मैक्सिमम, <coughs> ठीक है। अर्थमेटिक इजी था आपका, कुछ नहीं था। बट अगर भेड़ चाल में चलोगे ना बेटा, बहुत पीछे रह जाओगे। मैं अभी भी आपको ये बात कह रहा हूँ, क्यों? क्योंकि किसी को जो ये बोल रहे हैं ना कि नंबर सिस्टम के कितने क्वेश्चन आए थे, ये से आए थे, उसको खुद को ही नहीं पता कि कितने क्वेश्चन आए। तो एक्चुअली में एनालिसिस खुद करो, पेपर उठाओ 2023 वाला और चेकआउट करो कौन से टॉपिक से कितने आते। क्लियर? चलिए हम चलते हैं आगे और मैं आपको बताता हूँ एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो है <coughs> हमारे CSAT की बैच की डिटेल्स। क्लियर? देखिए बैच की डिटेल्स क्या है, टाइमिंग है मेरे पास 3 से लेके 4:30 की टाइमिंग्स है। क्लियर? ये बेटा 4 डेज अ वीक बैच है, यानी हफ्ते में 4 दिन इसकी क्लासेस मेरे पास अवेलेबल रहेंगी। क्लियर? मेरे पास 180 से ज़्यादा लेक्चर हैं, मतलब 180 को मैंने तोड़ा है या 180 को ए और बी सेक्शन में। क्लियर? इसमें मेरे पास है 90 लेक्चर्स और इस बी में कितने हैं मेरे पास 90 प्लस लेक्चर्स। अब ये 90 और 90 प्लस का क्या सीन है, ध्यान से देखो। <coughs> देखो ये मेरे पास क्या है एक्चुअली, ये मेरे पास ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच है।
ये मेरे पास लाइव चल रहा है, क्लियर। इसमें क्या है, ये वाले जो नब्बे लेक्चर है ना, ये मेरे को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। और ये 90 प्लस मेरे को क्या मिल रहा है, 90 प्लस का क्या प्रारूप है बेटा, वो ये प्रारूप है। प्रीवियस ईयर क्लास कितनी है इसमें, पंद्रह, एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने हैं, <coughs> पचास प्लस, लाइव मेंटरशिप सेशन कितने हैं मेरे पास, थर्टी प्लस, क्लियर। ये ऐसे मिल रहा है मेरे को। दूसरी बात देखो क्या है, ये नाइन्टी नाइन्टी प्लस तो है, ये नाइन्टी वाले जो हैं ए वाले, ये तो पता चल गया आपको। ये वाले क्या हैं, इसमें आपको पचास क्वांट के लेक्चर मिल रहे हैं, पच्चीस लॉजिकल के लेक्चर मिल रहे हैं और पंद्रह आपको इसके किसे हैं, आपको इंग्लिश के लेक्चर्स इसमें मिल रहे हैं, क्लियर। तो ये जो है डेटा ये ऐसे है कंपाइल किया हुआ है और बहुत शानदार बैच है ये। इसके बाद सुनो, <coughs> ये एक्चुअली क्या है, ये जीरो टू हीरो बैच है। अब जीरो टू हीरो बैच का मतलब क्या है कि आपके पास क्या है इसमें, आपके पास इसमें अगर आपको एप्टीट्यूड का कुछ नहीं आता, रीजनिंग का कुछ नहीं आता, इंग्लिश का आपको कुछ नहीं आता, तो यहाँ पे आओ, यहाँ पे आओ, आपको एवरीथिंग मिलेगा। मतलब बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करके आपको हायर लेवल तक लेके गए, क्लियर। ये यहाँ पे जहाँ पे दो लेक्चर होने चाहिए वहाँ पे तीन से साढ़े तीन चार लेक्चर्स हैं। आप सोच सकते हो ये जो एप्टीट्यूड के पचास लेक्चर है ना, ये पचास नहीं पचपन के अराउंड है आपके पास, क्या पता साठ भी हो, मैंने खुद नहीं काउंट किया करवाते हुए। रीजन मुझे बस सिलेबस अच्छे से करवाना है और इससे मुझे ज़्यादा मतलब नहीं कि लेक्चर्स कितने जा रहे हैं, नंबर ऑफ लेक्चर्स, क्लियर। <coughs> तो मेरे पास क्या है, आप देखो जरा इसकी और डिटेल्स क्या है। आपको इसमें क्या स्पेशल मिलता है, आपको वीकली शेड्यूल मिलेगा, आपको इसमें क्या मिलेगा, <coughs> आपको इसमें बेटा वीकली शेड्यूल मिलेगा नंबर वन, ठीक है। और क्या मिलेगा आपको इसमें, आपको मिलेगा लेक्चर, <coughs> आपको पोर्टल पे लेक्चर लगा हुआ मिलेगा, क्लियर। अब इस लेक्चर में क्या मिलेगा आपको, नंबर वन लेक्चर की पीडीएफ मिलेगी, नंबर दो रिसोर्सेज मिलेंगे, नंबर तीन प्रैक्टिस शीट मिलेगी। <coughs> सॉरी गला थोड़ा सा खराब है, देखो आपको आवाज में बेटा लग ही रहा होगा, क्लियर। आपको ये तीन चीजें मिलेंगी किसी भी लेक्चर के साथ, किसी भी लेक्चर के साथ आपको ये तीन चीजें मिलेंगी। सबसे पहले लेक्चर पीडीएफ का है, वो जो हमने क्लास में डिस्कस करना है, <coughs> ये वो चीज है बेटा लेक्चर पीडीएफ जो हमें क्लास में डिस्कस करना है। नंबर दो पे क्या है, रिसोर्सेज। रिसोर्सेज चार्ट वो होगा जिसमें लेक्चर की डिटेल हो सकती है, जिसमें कुछ वन लाइनर हो सकते हैं, कुछ शॉर्ट पॉइंट हो सकते हैं, नोट्स हो सकते हैं आपके पास, क्लियर। चलिए <coughs> नंबर तीन पे आपके पास प्रैक्टिस शीट, नंबर तीन पे क्या आपके पास प्रैक्टिस शीट है। प्रैक्टिस शीट क्या है, <coughs> प्रैक्टिस शीट क्या होगी, जैसे क्वेश्चन हमने क्लास में किए दस से बीस क्वेश्चंस अराउंड आपको होमवर्क के लिए मिलेंगे, ठीक है, या कहो प्रैक्टिस शीट मिलेगी। और ये डिस्कशन कब होगी, ये बेसिकली डिस्कशन होगी बेटा मेरे साढ़े चार से पाँच बजे तक। इसका मतलब आपको मैं वीकली एक सेशन नहीं दे रहा, आपको तीन से चार सेशन मिल रहे हैं वीकली, किसके, डाउट सेशन के। एक तरह से आपका डाउट कम डिस्कशन सेक्शन है ये, ये आपके पास क्या है, ये आपका डाउट सेशन रहने वाला है। क्लियर। नेक्स्ट क्या आपके पास एक और चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका वीकली टेस्ट। वो क्या है आपका वीकली टेस्ट। वीकली टेस्ट बेटा कब होता है ये? हर संडे को, <coughs> संडे को एक बजे होता है। क्लियर। हर संडे को कब होता है? एक बजे। अगर आप ऑफलाइन आना चाहे तो सेंटर पे भी लगा सकते हैं, अदरवाइज घर बैठ के भी उसको इजीली आप दे सकते हैं। और इसका क्या मिलेगा आपको? इसका वीडियो सोल्यूशन मिलेगा आपको नेक्स्ट क्लास से पहले। तो ये नहीं है कि आपको टेस्ट दे दिया गया और बता दिया कि अभी इसका सोल्यूशन ले लो, नहीं, इसका प्रॉपर वीडियो सोल्यूशन मिलेगा आपको हर एक टेस्ट का। क्लियर। आप चाहें तो पोर्टल पर देख भी सकते हैं। क्लियर। कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पे आप कॉल भी कर सकते हैं, इस नंबर पे बेटा आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। क्लियर। चलिए, सो होपफुली बैच की डिटेल्स क्लियर होंगी। कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस पर आप कॉल भी कर सकते हैं और बच्चों इस पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है बेटा मेरा व्हाट्सएप ग्रुप, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, प्लीज़ इसे भी आप ज्वाइन कीजिए। तो आने वाली कोई वीडियो या कुछ भी हो, थोड़ा सा भी हलचल हो तो यहाँ पे हम नोटिफिकेशन या कुछ भी डाल देते हैं। क्लियर। <coughs> चलिए जी, आज मेरे पास क्या है, पार्ट फाइव है CSAT 2023 के पेपर का। चलिए पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, A B C D is a square, one point on each A B and C D. चलो देखें जरा भाई, ए बी सी डी बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बट बड़ा आसान है परमुटेशन कॉम्बिनेशन का ये भी। <coughs> One point on each A B and C D, भाई एक पॉइंट ये रहा, पी लगा लो, क्यू लगा लो, A B and C D and two distinct points on each B C and C D, इसको लगा लो P Q R S T U. ठीक है जी। <coughs> How many distinct triangle can be drawn using the three points as vertices out of these six points? देखो एक बात सुनो ध्यान से, जब भी मेरे को ट्रायंगल बनाना हो, ट्रायंगल के लिए अपने को चाहिए कितना, तीन पॉइंट चाहिए। बेसिकली एक कोई भी ट्रायंगल हो उसके लिए मुझे तीन पॉइंट चाहिए, है ना, तीन लाइन चाहिए तो तीन पॉइंट्स भी चाहिए होंगे, क्लोज फिगर होना चाहिए। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है मेरे पास, एन सी थ्री। एन मेरे पास क्या है यहाँ पे, नंबर ऑफ पॉइंट्स, जैसे लिख लो total number of points, number of total number of points. Clear. देखो यहाँ पे कितने पॉइंट है, एक दो तीन चार पाँच छः, कितना हो गया, six C three, six factorial upon six minus three factorial into of three factorial. Clear? तो ये कितना होगा, six into five into four into three factorial upon three factorial into three factorial. तो तीन गुणा दो गुणा एक छः, तो पाँचों के कितना हो गया आपके पास, twenty. Option number C is the correct answer of this question. Clear? तो ये बहुत आसान क्वेश्चन था। Let us move down to the next question. Option number C twenty बिल्कुल सही था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है मेरे को, देखो <coughs> नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है <coughs> अब बॉक्स कंटेन फोर्टीन ब्लैक बॉल्स, मतलब फोर्टीन क्या मेरे पास ब्लैक बॉल्स हैं, ट्वेंटी ब्लू बॉल्स हैं, अच्छा जी ट्वेंटी सिक्स ग्रीन बॉल्स हैं, अच्छा twenty eight yellow, thirty eight red, fifty four white balls हैं। <coughs> ठीक है, अच्छा कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। अब देखो मुझे ये डेटा दिया वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंगली, भाई इतनी इतनी नंबर ऑफ बॉल्स दिए हैं मुझे। अब मुझे इसके अकॉर्डिंगली देखना, पहला क्या है, the smallest number n such that any n balls drawn from the box randomly must contain one full group of at least one colour is seventy five, one seventy five. इसका मतलब क्या कहना चाह रहा है, देखो इस केस में दो केस आएंगे, या तो एक तो बेस्ट केस आएगा, एक वर्स्ट केस आएगा। इस केस में बेस्ट नहीं लेना, वर्स्ट केस लेना है। अब वर्स्ट केस कैसा हुआ कि मैं सिलेक्ट करता गया, सबसे पहले मैंने बॉल उठानी शुरू की, मैंने भाई सबसे पहले क्या की, मैंने तेरह बॉल उठाई, तेरह की तेरह ब्लैक निकली, ठीक है। उसके बाद अगली जो मैंने बीस बॉल उठाई, सॉरी उन्नीस बॉल उठाई, वो सारी की सारी क्या निकली, ब्लू बॉल निकली। उसके बाद अगली छब्बीस में से अगली पच्चीस उठाई तो ग्रीन निकली, ठीक है। अगली सत्ताईस क्या निकली, येलो निकली, ठीक है। अगली थर्टी सेवन क्या निकली मेरी, रेड। अगली फिफ्टी थ्री मेरी क्या निकली, व्हाइट। अभी तक मैंने जितने भी केसेस लिए उन सब में अभी तक कभी भी मेरे पास पूरा बंच नहीं आया किसी भी कलर का। तो ये कितना होगा देखो मेरे पास सात तीन दस, सात सत्रह, बाईस, पच्चीस और नौ कितना हो गया चौंतीस, चार तीन, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पाँच <coughs> सत्रह, यानी वन सेवेंटी फोर केसेस बन गए। अब <coughs> आप कोई भी कलर की बॉल उठा लो, चाहे वो ब्लैक हो, चाहे ब्लू हो, चाहे ग्रीन हो, कोई भी अगर आप बैग में बॉल डाल के निकालो किसी कलर की तो निकलेगी ना। इसका मतलब अगर निकलेगी तो लास्ट वाला केस क्या बनेगा, अब इन 175 में क्या होगा, एटलीस्ट एक बार ऐसा होगा कि पूरा का पूरा मेरे पास एक कलर का बंच पड़ा है, चाहे वो किसका हो, ब्लैक हो, ब्लू हो, ग्रीन हो, येलो, रेड हो या व्हाइट हो, कोई ना कोई तो एक मेरे को पक्का मिलेगा। क्लियर? चलिए इसका मतलब भाई पहला क्या है, पहला तो मेरे पास ट्रू है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, the smallest number m such that, देखो ये क्या बोल रहा है, चलो इसको मैं मिटा देता हूँ, होपफुली स्लाइड आपको समझ आ ही गया होगा। सेकंड क्या कर रहा है, the smallest number m such that any m ball drawn from box randomly must contain at least one ball of each colour is 167। देखो इस केस में क्या सिनेरियो बनता है, ये अलग है उससे। सपोज करो मैंने ब्लैक बॉल्स को नहीं चुना, मैंने पहले जो 20 बार बॉल्स निकाली वो कौन सी थी मेरे पास, ब्लू बॉल। अगली 26 क्या थी मेरे पास, ग्रीन थी। अगली 28 क्या थी मेरे पास, येलो थी। अगली 38 मेरे पास रेड थी। नेक्स्ट मेरे पास क्या था, 54 क्या थी, व्हाइट थी। ये कितना हो गया, आठ आठ सोलह छः बाईस चार छब्बीस छः दो चार छः आठ दस दो चार छः आठ ग्यारह पाँच सोलह, वन सिक्सटी सिक्स होगी। इसका मतलब अब आप जब नेक्स्ट बार निकाल लोगे तो कौन सी निकलेगी, डेफिनेटली ब्लैक ही निकलेगी। तो कितना हो गया 167। तो क्या आ गया, both 1 and 2 are correct. बहुत इजी क्वेश्चन था, बट थोड़ा सा लॉजिकल समझ के करने वाला था कि क्यों हमें ये पर्टिकुलर केसेस को कंसिडर करना मेरे बच्चों। क्लियर? चलिए <coughs> बहुत अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है। अब principal P becomes Q in 1 year when compounded half yearly with R percent annual rate of interest. If the same principal P becomes Q in 1 year when compounded annual with S percent annual rate of interest, then which one of the following is correct? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको ले लो, ग्रेटर देन इक्वल टू ले लो, ठीक है। अब देखो जाओ, पहले समझा दूं आपको हाफ ईयरली होता क्या। सपोज करो मेरा प्रिंसिपल है थाउजेंड रुपीज या टेन थाउजेंड ले लो, समझने में आसानी होगी। रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया मैंने टेन परसेंट, कंपाउंडेड हाफ ईयरली है, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, फाइव परसेंट। <coughs> इसका मतलब जो मेरा एक साल है ना, वो दो साल की तरह डिसाइड, वो दो साल की तरह, ये आपका फर्स्ट हो गया, ये आपका सेकंड हो गया, आपका हो गया सिक्स मंथ, नेक्स्ट पे क्या हो गया सिक्स मंथ। इसका मतलब ये कैसे बिहेव करेगा, मेरा दो साल की तरह बिहेव करेगा। इसका मतलब क्या होगा, five plus five, five into five by hundred, तो ये कितना हो गया टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट, यानी दस हज़ार का दस पॉइंट दो परसेंट कितना हो मेरे पास, सिंपल सिंपल एक हज़ार पच्चीस। क्लियर? अगर यही मेरे पास ईयरली है, देखो P is equal to ten thousand, R है टेन परसेंट, टाइम है वन ईयर, ये कितना हो गया मेरे पास, सिंपल सिंपल एक हज़ार। अब क्वेश्चन की कंडीशन पे आओ, वो क्या कह रहा है, अब प्रिंसिपल पी बिकम्स क्या हो, मतलब पी मेरे पास क्या हो गया, पी मेरे पास क्या हो गया हाफ ईयरली में, आर परसेंट यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट, क्लियर है। इसका मतलब if the same principal P becomes Q in one year, इसका मतलब यहाँ पे भी पी कितना होगा क्या हो, इसका मतलब आप ये कहोगे <coughs> कि जितना इंटरेस्ट है यहाँ मिल रहा है उतना इंटरेस्ट यहाँ मिल रहा होगा, same rate of same interest है, बट यहाँ पे अगर आ रहा है तो यहाँ पे कितना है। ऐसा एक बात लाओ, मैंने आपको अभी सिंपल लैंग्वेज में समझाया कि अगर मेरे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट दोनों के लिए सेम हो, है ना, तो हाफ ईयरली में मुझे ज्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है एज कंपेयर टू ईयरली में।
तो अगर मुझे क्या चाहिए, अगर मुझे इस एस को आर के बराबर लेके आना है, क्या कहने का मतलब क्या है, यहाँ पे मुझे सेम इंटरेस्ट चाहिए, एस को मतलब एस को पी के बराबर, मतलब कहने का मतलब क्या है कि इंटरेस्ट अगर मुझे सेम चाहिए तो क्या इस एस को बड़ा होना पड़ेगा आर से? यस। रीजन क्या है इसका, जब तक अगर मैं दोनों को बराबर रेट ऑफ इंटरेस्ट दूंगा, यहां पे क्या होगा, हमेशा ज्यादा वैल्यू आएगी। देख सकते हो 25 ज्यादा आ रही है, बट अगर यहां पे मैं एस को थोड़ा सा भी स्लाइटली भी बढ़ा दूं ना तो वो 1025 के इक्विवेलेंट आते हो, डेफिनेटली एस मेरे पास बड़ा होना चाहिए किससे, आर से, हर केस में, अदरवाइज मेरे पास <coughs> आंसर नहीं आएगा इसका। हो क्लियर? तो सिंपल कंपाउंड इंटरेस्ट का बड़ा अच्छा लॉजिक लगा हुआ था इसमें, सोचने वाला क्वेश्चन था, ऐसा नहीं था कि पेन उठाया और हवा में बना दिया। क्लियर? चलिए <coughs> ये है भाई बहुत तगड़ा क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने पास ये। इसको करने में लगेंगे पूरे 2 से 4 मिनट, आराम से, ज़्यादा भी लग सकते हैं, समझाने में समय लगेगा। चलिए क्या दिया, how many natural numbers are there which give a remainder of 31 when 1186 divided by these natural numbers. बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई कर सकते हैं। I am giving you 10 seconds. <coughs> देखो सबसे पहली बात, 1186 माइनस इकतीस कितना हो गया मेरे पास, <coughs> 1155, क्लियर? देखो 1155 के फैक्टर बनाओ, 11 गुना 105 <coughs> यानी 11 गुना 15 गुना 7, तो बेसिकली क्या बना, 11 गुना 3 गुना 5 गुना 7 बन गया। इसको सीक्वेंस में लिखो, 3 गुना 5 <coughs> गुना 7 गुना 11, ये मेरे पास नंबर्स हैं। क्लियर? अब मेरी एक छोटी सी बात ध्यान से सुनो, मुझे वो नंबर्स निकालने हैं जो मुझे रिमाइंडर देंगे, मतलब यहां से नंबर निकलेंगे। सबसे पहले 3 को टारगेट करो, मैं लिखता हूं 3, 3 के साथ 5 का पेयर बन सकता है, 3 के साथ 7 का पेयर बन सकता है, 3 के साथ 11 का पेयर बन सकता है। क्लियर? उसके बाद आप 5 पे, अगर मैंने 5 को फिक्स किया, 5 के साथ 3 का पेयर बन गया, 5 के साथ 7 का पेयर बन सकता है, 5 के साथ 11 का पेयर बन सकता है, लास्ट क्या बचा, <coughs> 7 के साथ मेरा 11 का पेयर बन सकता है। तो यहां से नंबर ऑफ पेयर कितने बन गए मेरे? अब क्या कहोगे सर <coughs> कि अगर दो दो डिजिट के साथ दो दो नंबर को मल्टीप्लाई करके मैंने पेयर बनाया तो 6 नंबर्स मेरे पास यहां से आ गए। 3 की बात करो, देखो <coughs> 3 की बात करो मेरे साथ यहाँ पे ना, चलो भाई 3 की बात करें, देखो 3 गुना 5 गुना 7 गुना 11, ये 4 नंबर है ना मेरे पास। पहला नंबर क्या बनेगा, 3 गुना 5 गुना 7, ठीक है। दूसरा क्या बन सकता है, 3 गुना 5 गुना 11, ठीक है। नेक्स्ट क्या बनेगा, <coughs> 3 गुना 7 गुना 11, क्लियर। अच्छा आगे कौन सा बनेगा, एक नंबर 5 गुना 7 गुना 11 बन सकता है, और फाइनल नंबर क्या बनेगा, 3 गुना पाँच गुना सात गुना ग्यारह, कितने नंबर हो गए? छः सात आठ नौ दस ग्यारह। टोटल नंबर कितने हो गए मेरे पास? ग्यारह। बट अभी भी कुछ अधूरा है। क्या अधूरा है? आप नॉर्मली अगर अपने ऑप्शंस को देखो, आप नॉर्मली अपने ऑप्शंस को देखो तो मेरे पास मैक्सिमम कितने नंबर्स हैं? नाइन। यहाँ पे कितने बन गए? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह बन गए भाई। नौ थे मैक्सिमम, ग्यारह कैसे बन गए? क्योंकि अगर आप अपने दो नंबर्स को ध्यान से दिव्य दृष्टि से देखो, कौन कौन से नंबर? तीन गुना पांच पंद्रह, तीन गुना सात इक्कीस, ये नंबर आएंगे ही नहीं। शुरू में अगर बताता आपको विश्वास ही नहीं होता, कहते सर क्यों नहीं आएंगे? रीजन, अगर आपको रिमाइंडर थर्टी वन चाहिए कैसे आएगा? जो नंबर है वो इससे बड़े होने चाहिए सारे। यहाँ पे देखो जरा मिनिमम क्या है आपका, कितना आ गया? Thirty three. तो थर्टी थ्री के केस में तो रिमाइंडर इकतीस हो सकता है, पंद्रह और इक्कीस के केस में आपका रिमाइंडर नहीं हो सकते, ध्यान रखिए। क्लियर? तो ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही प्यारा प्रश्न था। क्लियर? क्योंकि नंबर ऑफ केसेस का नहीं पता चलता इसमें कौन कौन से केसेस कैसे कैसे बनने चाहिए। क्लियर? तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और जुड़े रहे abhimanu IAS के साथ, because पिछले पच्चीस साल से बाईस सौ प्लस सिलेक्शन के साथ हम बने हो भाई नंबर वन। कहने की जरूरत नहीं, दिखा देता हूँ अभी। क्लियर? देखो नेक्स्ट क्या है मेरे पास, माइक्रो कोर्स। ठीक है, आपके पास ना सिलेक्शन का मोड होता है। ठीक है, देखो सबसे पहले आप क्या करते हो, आपके सिलेबस को, सिलेबस को देखोगे, उसके बाद कंप्लीट योर सिलेबस कंप्लीट करोगे, फिर आप रिवीजन करोगे, रिवीजन के बाद आप टेस्ट दोगे, फिर आप एग्जाम दोगे। बट जब रिवीजन के बाद आप टेस्ट दोगे ना, यहां पे बीच में आपको कमी पता चलेगी, मतलब आपके लूप होल्स का पता चलेगा। सिलेबस किया हो ना भी किया लूप होल्स का पता चलेगा, या पहले आपने, या अगर आप कंप्लीट करने से पहले आप सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को करना चाहें, आपने सिलेबस देखा, आपको पता चल गया इंपॉर्टेंट टॉपिक, आपको पता चल गया इंपॉर्टेंट टॉपिक भैया ये है, ये इसी में से पेपर आ रहा है, तो कैसे करोगे? पूरा सिलेबस करोगे उसके लिए, या जिसने कंप्लीट सिलेबस करना लूप होल पता चल गया वो वहां से करेगा? क्या बार बार उसी सिलेबस को करेगा? कोई नई चीज करना पसंद करेगा? बस यही तो सुनना था। बिल्कुल जी, कोई नई चीज करना पसंद करेगा। और वही मेरे पास क्या है, मेरा abhipedia का माइक्रो कोर्स। क्लियर? होता क्या है, जब आप ऐसा करते हो ना तो आप फुल कोर्स मत लो, आप सिर्फ कोर्स का वही पार्ट खरीदो, वही टॉपिक खरीदो या वही सब टॉपिक खरीदिए। जैसे मैं बात करूं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया मेरे बच्चों।
<coughs> जैसे मैं गया abhipedia पे, चूज एग्जाम किया, मैं गया सी सैट के ऊपर, क्लियर। जैसे यहाँ पे सारे सब्सक्रिप्शन, यहाँ पे वीडियो कोर्सेज, यहाँ पे टेस्ट कोर्सेज, तो यहाँ पे क्या है मेरे माइक्रो कोर्स है, माइक्रो कोर्स। यहाँ पे दस डिजिट का मोबाइल नंबर लिया, कॉल मी या व्हाट्सएप कीजिए, टीम अपने आप जुड़ेगी, nine five one triple seven one six five one, उस नंबर पे भी आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, क्लियर। देखिए जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की बात करूं मेरे बच्चों, जैसे पूरा बंडल थर्टी फाइव सिक्सटी टू का, बट मुझे लेना ही नहीं, मुझे करना अगर सिर्फ नंबर सिस्टम है तो मैं क्यों लूंगा। देखो सबसे बड़ी बात क्या है, नंबर सिस्टम के दस लेक्चर से बेहतरीन है, एक घंटे से डेढ़ घंटे का लेक्चर है तो दस से पंद्रह घंटे का number system more than sufficient है आपके लिए। No web notes, web notes क्या है उसमें कोई थ्योरी पार्ट हो सकता है, कोई आपके पास थ्योरी हो सकती है, कोई वन लाइनर हो सकते हैं, और आपके पास कुछ शॉर्ट ट्रिक्स हो सकते हैं, कुछ शॉर्ट क्वेश्चंस हो सकते हैं जो चैप्टर को समझने में मदद करें, ठीक है। Four twenty three multiple choice question, इसके अंदर ऑलमोस्ट आपके प्रीवियस ईयर भी खत्म है, टेस्ट के तौर पर भी दे सकते हैं, जुड़ेंगे तो आपको एक्चुअली पता चलेगा, क्लियर। छः मिनट का ट्रायल दिया हुआ हर लेक्चर के साथ, देखिए चाहे वो सिंप्लीफिकेशन हो, चाहे वो आपका परसेंटेज हो, परमुटेशन कॉम्बिनेशन, चाहे वो आपका टाइम एंड डिस्टेंस हो, एवरेज हो, कोई भी एक चैप्टर हो ना, उठा के देख लो, सबके साथ क्या है, दस मिनट का आपके साथ ट्रायल लगा हुआ है, सॉरी छः मिनट का, माफ कीजिएगा, छः मिनट का ट्रायल लगा हुआ है। किस लिए कि पहले देखो परखो उसके बाद लो, अदरवाइज नहीं पसंद है तो कोई जरूरत नहीं मेरे बच्चों, क्या जरूरत है, क्लियर, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपकी रीजनिंग की, ठीक है, जैसे मैं बात करूं लॉजिकल रीजनिंग ना, एनालिटिकल एबिलिटी की, छब्बीस सौ इक्यावन रुपये का पूरा बंडल है, बट अगर पजल टेस्ट करना हो तो कितने का है, बाईस परसेंट आता है, almost two forty seven rupees का है, छः मिनट का ट्रायल इसके साथ भी है, वेब नोट्स इसके साथ भी है, और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन यहाँ पे मुझे दिए हुए हैं, क्लियर। जैसे रैंकिंग एंड ऑर्डर की बात करें, statement conclusion, direction sense, syllogism, cube and dice, coding decoding, आपका ब्लड रिलेशन हो गया, डाटा, हर एक चैप्टर का अच्छे से डिटेल एनालिसिस के साथ दिया हुआ है। एनालिसिस बोले तो भाई कितना परसेंट पेपर में आ रहा है, तो ये तो बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है, हमने आपका आधे ज़्यादा काम कर रखा है फ्री में, ठीक है। इसी तरीके से मैं बात करूंगा, कोई भी चैप्टर उठा लो आप, ठीक है, हर जगह छः मिनट का ट्रायल है जहाँ पे वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, क्लियर मेरे बच्चों। नेक्स्ट है इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन। जैसे मैं बात करूं, पूरा बंडल सिर्फ और सिर्फ चार सौ बारह रुपये का इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का, बट अगर आप इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हो सिर्फ कितने का, थ्री फोर्टी एट रुपीज़ का, है ना, ऑलमोस्ट थाउजेंड ग्राउंड क्वेश्चन है, छः मिनट का ट्रायल है, छः लेक्चर्स हैं, थ्री फोर्टी एट रुपीज़ का मात्र, और एक वेब नोट्स है, क्लियर। इसी तरीके से अगर मैं word building antonym and synonym की बात करूं, इसके अंदर क्या है, course covers frequently asked question on antonym and synonym. कई बार होता क्या है, जब हम क्या करते हैं, जब हम पैराग्राफ रीडिंग कर रहे हैं तो एक लाइन होती है, उसमें एक क्वेश्चन, उसमें एक वर्ड आ गया है ना, बोल्ड किया हुआ है, कुछ भी दे सकते हैं आपको, या तो उसका मतलब पूछ लेगा, अगर नहीं भी चलो मतलब वाला आता आपको, बेसिकली नहीं भी आता तो आपको उस लाइन से रिलेटेड आंसर पूछ लेगा, बट अगर उस लाइन का मुझे मतलब ही नहीं पता तो मैं कैसे उसका आंसर करूंगा। तो वोकेबुलरी बहुत स्ट्रॉन्ग रखिए इसके लिए, और ये आपको मदद करेगा सिर्फ कितने का है, सिक्सटी फाइव रुपीज़ का, तो कोई ज़्यादा नहीं है, प्लीज़ इसको लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा माइक्रो कोर्सेज का, क्लियर। नेक्स्ट मेरे पास क्या देखो, भैया ये मेरे सितारे हैं जो जिनकी रोशनी आज सूरज से भी ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि अब ये स्टूडेंट नहीं है, ये यूट्यूब पे देख के नहीं आए, इन्होंने भरोसा किया abhimanu IAS पे, इनको पता था सिलेक्शन है यहाँ पे, आए चुपचाप एडमिशन लिया और अपनी तैयारी शुरू की। जब भी तो भैया स्पर्श जी ने 51 रैंक ले लिया, अर्नव ने 56 रैंक ले लिया, जतिन ने 91, दिव्या ने 105 रैंक लिया 2022-23 में, वरना कहाँ से रैंक आते और क्यों आते? समझ आएगी बात? तो यहाँ कुछ अलग है बेटा, कुछ अलग है, कुछ डिफरेंट है। जब भी नंबर वन बने हुए लास्ट 25 साल से 2200 प्लस सिलेक्शन के साथ। क्लियर? तो नेक्स्ट मैं नहीं कह रहा ये चीज़, देखो मैं बिल्कुल नहीं कह रहा ये, थैंक यू भाई। अच्छा थी, मैं क्यों पढ़ूं, आप पढ़िए ना, आपका काम है। ये एक अधिकारी ने लिखा है, एक अधिकारी क्यों भाई गलत लिखेगा, है ना? ये एक अधिकारी और बहुत सारे अधिकारियों ने लिखा हो देखो हमारे बारे में, तो पढ़िए इसको, आपको एक्चुअली में पता चलेगा क्यों नंबर वन है, क्यों। क्लियर? तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिलेगा और डिस्क्रिप्शन में मिलेगा आपको फुल कोर्स का लिंक, माइक्रो कोर्स का लिंक और आपके व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक। आज ही ज्वाइन कीजिए। थैंक यू. कोई डाउट हो तो nine five one triple seven one six five one इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करना मत भूलिए। थैंक यू बच्चों।